स्वागत है साथियों आप सभी का ट्रेड द ट्रेंड चैनल में। इस वीडियो में हम देख लेते हैं कि मार्केट जैसा कि डाउन ट्रेंड में चल रही है तो shortselling करके आप कैसे एक अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं, कैसे अच्छा पैसा कमा सकते हैं मार्केट में। इस वीडियो में आपको एक्सप्लेन करूंगा कि shortselling में कौन-कौन से पैटर्न्स इंपॉर्टेंट हैं, कहाँ पे आप एंट्री ले सकते हैं, कहाँ पे एकदम स्टेबल एंट्री होगी और प्रॉफिट होने के चांसेस ज़्यादा हैं, रिस्क रिवॉर्ड काफ़ी अच्छा रहेगा। चार पांच पैटर्न्स मैं आपके लिए लेके आया हूँ, लाइव चार्ट्स लेके आया हूँ जिसमें वो पैटर्न्स बने हैं, कहाँ पे आपको एंट्री लेनी चाहिए थी। उससे पहले रिक्वेस्ट करूँगा कि आपको अगर मेरे अब तक का कंटेंट अच्छा लगा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और आप फेसबुक पे हैं तो हमारा पेज लाइक कर सकते हैं Share Market Charts, Twitter पे हैं तो ट्रेड द ट्रेंड 99 को आप फॉलो कर सकते हैं, ट्रेड द ट्रेंड 99। आइए सबसे पहले देख लेते हैं पीवीआर के चार्ट में। दोस्तों जब कोई चार्ट डाउन ट्रेंड में चल रहा होता है, डाउन ट्रेंड में चल रहा होता है तो 20 EMA के वो नीचे ही चल रहा होता है, 20 EMA को टच करने लगता है, क्रॉस करने लगता है, रिजेक्ट हो जाता है और फिर डाउन ट्रेंड उसका बना रहता है। तो आपको देखना क्या है कि डाउन ट्रेंड में चार्ट चल रहा है और जैसे ही वो एकदम गिरने के बाद थोड़ा बहुत रिकवर करता है और 20 डेज 20 कैंडल की जो EMA है उसके नज़दीक जाने की कोशिश करता है, तो आपको देखना है कि कहाँ पे उसे एक रेजिस्टेंस देखने को मिल रहा है। एक रेजिस्टेंस जहाँ पे चार एटलीस्ट 3 कैंडल्स हों, एटलीस्ट 3 कैंडल्स उसको जो है क्रॉस नहीं कर पा रही हैं। देखिए आप इस रेजिस्टेंस को देखिए, यहाँ पे 1 2 3 4 5 6, 6 कैंडल्स इसको ऊपर नहीं जा पाई। और इम्पोर्टेंट क्या है यहाँ पे, जब कैंडल्स उस रेजिस्टेंस से दूर होती चली जाती हैं, कैंडल्स उस रेजिस्टेंस से दूर होती चली जाती हैं तो समझ लीजिए उसका डंप होने का वहाँ पे टाइम जो है आ गया है। अब आप यहाँ से देखिए तो इसको ये, ये देखिए यहाँ पे ये इसका रेजिस्टेंस था और फिर देखिए ये कैसे ये रेजिस्टेंस से दूर होती चली गई और एक एक कंफर्म हो गया कि यहाँ पे एक डाउन साइड आने वाली है। ये कल ही का चार्ट है, अ, पीवीआर का। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि रेजिस्टेंस को क्रॉस नहीं कर पा रहे हैं और जो कैंडल्स हैं उस रेजिस्टेंस से दूर होती चली जा रही हैं। तो वहाँ पे आप शॉर्ट कर सकते हैं और आपको शॉर्ट करते हुए स्टॉप लॉस क्या रखना है, उस रेजिस्टेंस के ऊपर आपको अपना स्टॉप लॉस रखना है। यानी कि यहाँ से आप शॉर्ट करते हैं तो रे-, स्टॉप लॉस इस रेजिस्टेंस के ऊपर होगा। यहाँ पे जो आपका रिस्क रिवॉर्ड बनेगा वो वन इज टू टेन बनेगा एटलीस्ट। अगर एक रुपया आपका, एक रुपया आपका रिस्क है तो 10 रुपये आपको एक शेयर में रिवॉर्ड इजीली यहाँ पे मिल सकता है। अगेन आप यहाँ पे देखेंगे कि EMA के क्लोज है और यहाँ पे रेजिस्टेंस इसे एक मिल गया है यहाँ पे, और ये कैंडल देखिए रेजिस्टेंस से दूर हो गई है और फिर गिरती चली गई। सिमिलरली यहाँ पे ये दो कैंडल दूर हो गई और फिर गिरती चली गई है यहाँ पे। तो ये एक फर्स्ट पैटर्न है जब आप 20 EMA के नीचे देख सकते हैं, एक रेजिस्टेंस मिल जाता है और उसके बाद वो रिजेक्ट होता चला जाता है। आइए देख लेते हैं रिलायंस के चार्ट में।
ये देखिए, जब कोई चार्ट जो है डाउन ट्रेंड में होता है और वो ओपनिंग कर लेता है अच्छी, यानी कि ओपनिंग कर लेता है गेन करते हुए, तो आपको ध्यान रखना है कि पहली कैंडल ऐसी कौन सी होती है जहाँ पे जो है सेलर्स प्राइस को एकदम पुश कर देते हैं नीचे की तरफ। ये देखिए, इस कैंडल का देखिए, सेलर्स ने इसको एकदम पुश कर दिया नीचे, और उसके बाद आपको इंतज़ार करना है एटलीस्ट दो या तीन कैंडल ट्वेंटी ई एम ए के नीचे क्लोज हो, जब जाके आपको शॉर्ट करना है। एक छोटा सा आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे जो है, यहाँ पे एक ये देखिए, इसको एटलीस्ट ये दो तीन कैंडल्स यहाँ पे इसको क्रॉस नहीं कर पाई हैं, तो एक तरह से ये कंफर्मेशन हो जाता है कि हाँ अब ये डाउन ट्रेंड में चलने वाला है। सेकंड चीज़ जो आप नोट करेंगे यहाँ पे, जब ये ट्वेंटी ई एम ए से रिजेक्ट होता है तो अच्छी विक यहाँ पे आपको देखने को मिलती है। देखिए एकदम से रिजेक्ट हो जाता है। इस कैंडल को देखिए, एकदम से ये रिजेक्ट हो गई, क्रॉस करने की कोशिश की है, एकदम से रिजेक्ट हो गई, अगेन यहाँ पे रिजेक्ट हो गई। फिर आप एक सपोर्ट लाइन ड्रॉ कर सकते हैं कि किस पे, किस पे जो है चार्ट सपोर्ट ले रहा है, और उसके नीचे आप उसको शॉर्ट कर सकते हैं। एटलीस्ट थ्री कैंडल्स मैं कहूँगा स्टेबिलिटी रहती है इससे ट्रेड में कि थ्री कैंडल्स एटलीस्ट हों उस सपोर्ट पे, उससे नीचे फिर वो एकदम गिरता है और फिर आप देखेंगे कि विक यहाँ पे आ गई, रिजेक्ट हो गया है फिर से। यहाँ पे एक कैंडल ऊपर चली गई लेकिन फिर से रिजेक्ट हो गया, कैंडल क्लोज नीचे ही हुई है ट्वेंटी ई एम ए के। अगर आपको कंफर्मेशन देखना है कि ट्वेंटी ई एम ए के ऊपर चार्ट चला गया तो एटलीस्ट दो कैंडल्स को ऊपर क्लोज होने दीजिए, एटलीस्ट दो कैंडल्स को। यहाँ पे देखिए ये क्लियरली कैसे रिजेक्ट हुआ, इससे अच्छा रिजेक्शन का आपको नहीं मिलेगा एक एग्जाम्पल। <clears throat> तो ये एग्जाम्पल्स हैं कि कैसे आप डाउन ट्रेंड में देख सकते हैं, क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, एंट्री कैसे कर सकते हैं। एच डी एफ सी का चार्ट देख लेते हैं। देखिए ये एक चार्ट है, यहाँ पे एक अलग चीज़ एक्सप्लेन करने के लिए कि यहाँ पे एक सपोर्ट मिला इसे, इस सपोर्ट लाइन पे एक दो तीन और ये चौथी कैंडल यहाँ पे जाके इस सपोर्ट ब्रेक किया। जब भी दोस्तों सपोर्ट ब्रेक होगा, जब भी सपोर्ट ब्रेक होगा तो एक दो कैंडल वहीं पे ट्रेड करेंगी, प्रोबेबली सपोर्ट के आसपास ही। हो सकता है उसको रीटेस्ट करें, सपोर्ट को दोबारा टेस्ट करें, और हो सकता है थोड़ा बहुत एंट्री अंदर भी मिल जाए, लेकिन कैंडल क्लोज नहीं होगी अंदर। ज़्यादा चांसेस यही रहते हैं कि अंदर एक विक आ जाती है, उसकी शेडो आ जाती है, लेकिन कैंडल क्लोज नीचे ही होती है उसकी। तो आप देख लें कि आपका स्टॉप लॉस एटलीस्ट पॉइंट five percent ऊपर है उस सपोर्ट लाइन के, पॉइंट फाइव परसेंट आप ऊपर रख सकते हैं सपोर्ट लाइन के, ताकि आपका जो है स्टॉप लॉस ईजिली हिट ना हो। और ये यहाँ पे टेस्ट करने के बाद ही आपको गिरती हुई दिखेगी। तो ये शॉर्ट करते वक्त अगर आप यहाँ से एंट्री ले रहे हैं इस लाइन के नीचे तो ले सकते हैं, स्टॉप लॉस थोड़ा ऊपर रखिए, अदरवाइज़ आप रीटेस्ट पे भी एंट्री ले सकते हैं। जब ये रीटेस्ट करें तो भी एंट्री ले सकते हैं, फिर ये नीचे की तरफ गिरता चला जाता है। ये चार्ट देख लेते हैं बजाज फाइनेंस का।
इसमें लर्निंग पॉइंट ये है कि जब चार्ट अप ट्रेंड की तरफ चल रहा है या तो ये twenty days E M A के, twenty candle E M A के साथ साथ चल रहा है और आपको लगता है कि मार्केट गिरने वाली है या डाउन ट्रेंड आने वाला है, तो आपको क्या देखना है कि पहली दो तीन candle twenty E M A moving average के नीचे कहाँ क्लोज हो रही हैं, दो तीन पहली, और उसके बाद देखना है क्या वहाँ पे कोई रेजिस्टेंस फेस करने को मिल रहा है। आप यहाँ पे देखिए ये चार कैंडल ट्वेंटी ई एम ए के नीचे क्लोज हुई और इनको एक रेजिस्टेंस मिला जिसको ये क्रॉस नहीं कर पाई। डेफिनेटली यहाँ पे डाउन साइड है, बिल्कुल कंफर्म है यहाँ पे डाउन साइड है। और फिर आप देखिए कितनी बड़ी बड़ी कैंडल्स आपको डाउन साइड में देखने को मिली। ये लगभग बाईस सौ अठारह से इक्कीस सौ पच्चीस, लगभग आप कह सकते हैं कि नब्बे रुपये यहाँ पे, पाँच मिनट की कैंडल है तो आधे घंटे में नब्बे रुपये का एक शेयर से आपके निकल गए। तो थोड़ा सा ध्यान रखना है शॉर्ट करते हुए क्या पैटर्न्स हैं, क्या इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। एक चीज़ मैं आपको बताना भूल गया यहाँ पे कि अपने प्रॉफिट ज़रूर प्रोटेक्ट करके चलें। ये रिलायंस का चार्ट मैंने एक्सप्लेन किया था, देखिए देख लेते हैं पंद्रह मई को अगर किसी ने इस कैंडल से एंट्री ली शॉर्ट की, यहाँ से एंट्री ले ली उसने चौदह सौ सैंतीस रुपये से और चौदह सौ सत्रह रुपये तक यहाँ पे शो आ जाता है चार्ट, तो बीस रुपये एक शेयर में आपके बन जाते हैं। बीस रुपये बन जाते हैं तो एटलीस्ट दस रुपये तो आप अपने प्रोटेक्ट करके चलिए। एटलीस्ट जो पिछला उसका सपोर्ट है कि आपको लगता है उसके ऊपर एंट्री करना आसान नहीं है, ये देखिए अगर इसका पिछला सपोर्ट है तो इसके थोड़ा सा ऊपर आप अपना स्टॉप लॉस रख सकते हैं। यानी कि चौदह सौ सैंतीस से शॉर्ट किया था तो इसके ऊपर यहाँ पे चौदह सौ सत्ताईस के आसपास अपना स्टॉप लॉस मूव कर लीजिए, प्रॉफिट को प्रोटेक्ट कीजिए। क्योंकि कल देखिए कैसे वापसी किया रिलायंस के चार्ट ने, जिसने यहाँ से एंट्री ली थी और जिसने अपना स्टॉप लॉस को मूव नहीं किया साथ साथ, उसने ये लॉस में एंड किया होगा ये ट्रेड, जबकि उसे बीस रुपये एक शेयर में मिल रहे थे। पाँच सौ रुपये भी शॉर्ट शॉर्ट किए होते तो पाँच सौ शेयर भी शॉर्ट किए होते, दस हज़ार रुपये यहाँ पे उसके बन रहे थे। लेकिन यहाँ पे अगर उसने स्टॉप लॉस को अपना ट्रेल नहीं किया तो उसने ये जो है ट्रेड को लॉस में एंड किया है। तो प्लीज़ आप अपने स्टॉप लॉस को मूव करते रहिए जिससे कि आपके प्रॉफिट्स जो हैं प्रोटेक्ट होते रहें। ये बजाज फाइनेंस का चार्ट है जो मैंने आपको एक्सप्लेन किया। दो तीन कैंडल इसके अंदर क्लोज होंगी तभी आपको एक रेजिस्टेंस देखना है और रेजिस्टेंस के वहाँ से शॉर्ट कर देना है और आपको स्टॉप लॉस क्या रखना है, ट्वेंटी मूविंग एवरेज के ऊपर रखना है आपको स्टॉप लॉस। ये दोस्तों एक्सिस बैंक का चार्ट है। एक्सिस बैंक में भी देखिए ऊपर से ट्वेंटी मूविंग डेज के साथ साथ ही कैंडल्स मूव होती आ रही हैं, फिर से एकदम दो तीन कैंडल्स जो हैं नीचे यहाँ पे क्लोज हो जाती हैं। फिर यहाँ पे देखिए एक ये सपोर्ट है कि जब भी आपको शॉर्ट करना है, जो उसका पुराना सबसे बड़ी कैंडल का जो सपोर्ट है, पुराना सपोर्ट, मैंने कहा था तीन कैंडल्स एटलीस्ट उस सपोर्ट को टच करती हूँ, एक दो और तीसरी ये, या इसको भी आप मान सकते हैं, तो वहाँ से आप उसको शॉर्ट कर सकते हैं। हमेशा एक सपोर्ट बना के उसके नीचे ही शॉर्ट करें, उससे आपको एक स्टेबल एंट्री मिलेगी। फिर अगर आप अपना स्टॉप लॉस थोड़ा सा मूव कर लेते हैं तो आपका जो है ट्रेड जो है प्रॉफिटेबल हो जाएगा, पॉजिटिव ओनली हो जाएगा, उसमें आपको लॉस नहीं होने वाला है। ये दोस्तों टाइटन का चार्ट है, बहुत सारे स्टॉक्स डाउन ट्रेंड में चल रहे हैं। इससे पहले मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज़ सपोर्ट कीजिए हमें, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। अगर आप एक वीडियो भी शेयर करते हैं तो उससे चैनल को बहुत फ़ायदा होता है। प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। ये देखिए, ये जो इसका चार्ट है, ये ट्वेंटी डेज़ मूविंग एवरेज के नीचे यहाँ पे इसे एक रेजिस्टेंस यहाँ पे मिल गया और जैसे ये दो तीन कैंडल इसके नीचे क्लोज होती हैं तो यहाँ पे इसे एक रेजिस्टेंस मिल जाता है और देखिए कैसे इसका रिजेक्शन यहाँ से होता चला जाता है। 845 तक कह सकते हैं कि सीधा रिजेक्शन कहाँ से, 872 से। ये एक बहुत बड़ा अमाउंट है, लगभग चार परसेंट आप यहाँ से कह सकते हैं कि चार परसेंट आपको आधे एक घंटे में मिल रहा है यहाँ पे। तो ये एक बहुत अच्छा ट्रेड हो जाएगा दोस्तों। तो ये पैटर्न्स आपको ध्यान रखने हैं ट्रेड करते हुए और ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट बनाएं शॉर्ट की मार्केट में। अगली वीडियो में मैं एक्सप्लेन करूंगा कि बुलिश मार्केट में कैसे ट्रेड करना है। ठीक है दोस्तों, थैंक यू।